विशिष करके बहुट लोग ऐसा मानते हैं कि पवित्र सान मास में शिव पूजा करने चाहिए ऐसा नहीं है माक्षर मास विशिष परकास शिव साधना के लिए है और भादो मास में विशिष भुगवान महादेव के साधना के लिए है माक्षर मास में दक्ष पुत्री सती को भगवान शंकर जी मिले और पवित्रसान मास में विष्ट्नो पत्नी लक्षम जी को भगवान महादेव मिले और भादो मास में यमाले पुत्रे पारोती को भगवान महादेव मिले इसलिए तिनों मास शिव भगतों के लिए शिरिष्ट है। वैसे शिव महापण गरंथ में देखे तो कोई भी मानोख कोई पर समय पए। शिव की पुजा के लिए शिव दर्शन के लिए कोई मूरत देखने के जरूरी नहीं है। कोई भी मुरत में कोई भी चौबडिये में भगवान शीव की पूजा हो सकती हैं काल हो उदिवेग हो शुब हो अमरूत कुछ भी कुछ भी समय आप शीव की पूजा कर सकते हैं